अरे टिल्लू, धूप में लेटकर ऐसा लग रहा है कि जिंदगी कितनी खूबसूरत है, है ना? पर पता नहीं किसी चीज की कमी लग रही है।
गधे की पूंछ मुर्गों की कमी है। मुर्गों के बिना नेवलों की जिंदगी बिल्कुल अधूरी है।
क्या यमी मुर्गे का सोच के आपके मुंह में पानी आता है?
हाँ।
क्या इतना वक्त गुजर चुका है कि आपको मुर्गे का स्वाद ही नहीं याद आ रहा है? क्या आप इस वक्त सबसे स्वादिष्ट, प्यारे और लजीज मुर्गे के बारे में सोच रहे हैं? क्या आप ताजे रसों में भरे सब्जियों और मसालों से पके हुए मुर्गे के बारे में सोच रहे हैं? तो आप किसके लिए रुके हुए हैं?
हमें जाकर इसे खाना होगा।
बिल्कुल, चलो उन्हें पकड़े।
चलो चलो।
रुको टिल्लू।
ठंडे ठंडे पानी से नहाना चाहिए, गाना आए या ना आए।
आज तो हम इन तीनों को जरूर पकड़ लेंगे।
उधर देखो।
बेवकूफ, मेरी बात सुन रहे हो कि नहीं? हाँ?
पर टिल्लू, तुम्हें नहीं लगता कुछ अजीब है?
क्या मतलब अजीब बात है?
ये सारे बबल्स कहाँ से आ रहे हैं?
बबल्स के बारे में मत सोचो। हाँ? बबल बात? ये तो वो मुर्गे हैं, ये उस तरफ से आ रहा है। चलो उधर चलो।
टिल्लू रुको।
अब मैं साबुन को धो लेता हूँ। बढ़िया। अब तो मैं मछली जैसा साफ हूँ, हालांकि मछली भी इतनी साफ नहीं होती। अब घोड़े बेच के सो जाओ।
भुक्कड़, हमारा मौका आ गया है। पकाने के लिए लकड़ियां तैयार रखो। अब चूल्हा जलाने का वक्त आ गया है। <laughs>
अब ये सब हंडी में जाएगा और थोड़ा सा नमक भी डाल लो, बस। अब बस 5 मिनट के बाद chicken stew तैयार हो जाएगा।
क्या हो रहा है? नेवले, अरे तुम लोग मुझे नहाते वक्त क्यों देख रहे हो?
नहाते हुए देख रहे हैं? गलत मत समझो, हम तुम्हें पकाने आए हैं, देखने नहीं।
पकाने? अरे मैं क्या करूं अभी? मिर्च, ये लो।
अब हार मान लो बल्लू।
बल्लू।
ये लो टिल्लू, कोशिश करो।
हाँ ठीक है।
हाँ, कैसा लग रहा है?
ये मेरे लिए थोड़ा सादा है।
हाँ, फिर थोड़ा मसाला डालो इसमें। अब चख के देखो, क्या ख्याल है? क्या तुम ठीक हो?
मैं अपनी जबान महसूस नहीं कर सकता।
शायद थोड़ी और लाल मिर्च। हे टिल्लू, अब चख के देखो, अब कैसा है? हाँ, तुम ठीक हो ना टिल्लू? ये पानी पी लो।
आखिरकार सूप तैयार हो गया और बस हमें सिर्फ मुर्गों का इंतजार है। <laughs> चिंटू को सबसे पहले पकड़ेंगे।
अरे रुको,
<laughs> मसालेदार चिंटू,
मसालेदार चिंटू,
चलो।
ये लो। हो
मेरा वीडियो गेम तुमने तोड़ दिया।
हो हो हो
अब
ये लो। अरे नहीं, बीच में पत्तियां हैं।
तुम चूक गए, तुम चूक गए।
तुम चूक गए, चूक गए।
अरे देखते रहना।
ओ ये क्या चीज है?
ये क्या है? अपनी जान बचाकर भागो।
अरे जान बचा के भागो! अरे नहीं!
मेरी कीमती जवानी का नुकसान नहीं होना चाहिए। <laughs>
हे टिल्लू, तुम पक्का चतुर के पीछे जाना चाहते हो?
हाँ बिल्कुल, चाहे जो भी हो जाए, हमें मसालेदार चिकन हांडी के लिए मेहनत करनी होगी। हाँ,
पर हम चतुर को नहीं संभाल सकते।
जरूरत भी नहीं है, हमें बस उसे उस सूप के अंदर डालने का तरीका ढूंढना होगा।
तुम सड़े हुए नेवले यहाँ क्यों आए हो? हाँ
हाँ चतुर, हम तुम्हें चैलेंज करने आए हैं।
बिल्कुल।
वो <laughs> सुनकर अच्छा लगा। तुम दोनों चलो आ जाओ।
हाँ बढ़िया, भुक्कड़ जाओ।
हमेशा मैं ही क्यों?
मुंह बंद करो, मुर्गा खाना है कि नहीं?
भुक्कड़, उसे वहां से नीचे उतारने का तरीका ढूंढो।
ठीक है, शुरू करते हैं चतुर। हाँ
<laughs> ठीक है,
आगे आओ।
मैं तुम्हारे लिए कुछ खास लाया हूँ, ये लो।
ये तो बम है, तुम ले लो यार। मुझे नहीं चाहिए।
ये लो।
देखो यार, ले लो।
नहीं, ये लो।
लगता है टिल्लू बम ढूंढ रहा है। ये लो यार।
रुक जाओ बल्लू,
रुको।
अरे बदबूदार नेवलो, हमारा हमेशा पीछा करके क्यों परेशान करते हो? हाँ, ऐसा लगता है हम ये सैकड़ों बार कर चुके हैं।
हम जब तक नहीं रुकेंगे जब तक मुर्गे ना मिल जाए।
बिल्कुल, पेशेवर नेवले कभी हार नहीं मानते और ब्रेक भी नहीं लेते, पर मुझे अभी ब्रेक चाहिए।
क्या कहा तुमने? बेवकूफ, तुम तब तक आराम नहीं कर सकते जब तक उन्हें पकड़ ना ले। रुक जाओ,
बचाओ, कोई तो बचाओ मुझे, जल्दी।
तुम्हें बचाने वाला कोई नहीं है।
बचाओ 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 मुझे, बचाओ। नहीं। चिंटू, चतुर,
मुझे लगता है तुम्हारा है।
बहुत दर्द हो रहा है। मैं तुम लोगों की बकवास और नहीं सहूंगा मुर्गो। मैं तुम सबको पकड़कर तंदूरी बनाऊंगा। हाँ मैं बनाऊंगा।
बिल्कुल।
मरने के लिए तैयार हो जाओ।
मैं इसे संभाल लूंगा यार।
हमारे चिकन डिनर के लिए इन्हें मार दो।
ये देखो।
मेरे नन्हे दोस्त से मिलने का वक्त आ गया। पागलपन का वक्त आ गया।
ये तो मुझे देखना ही होगा।
चतुर, मरने को तैयार हो जाओ। हम महान मुर्गा पकड़ने वाले यहीं पर हैं और हम सबसे महान नेवले आज तुम्हें पकड़ कर दिखाएंगे। हाँ, सुपर डुपर नेवले,
हमारी सारी शक्ति मिलाकर।
वाह, ये तो काफी खतरनाक लगता है।
बचाओ।
हाँ, चलो ये मामला सुलझ गया, अब जाके सोता हूँ मैं।
मैं बोर हो रहा हूँ।
मुझे लगा जमकर मुकाबला होने वाला है।
अरे टिल्लू, मुर्गा पकड़ना तो काफी खतरनाक है।
हाँ, मैं तो बिल्कुल थक गया।
तो रेडियो के आशिकों, ये गर्मा गर्म चिकन पॉट डिश बहुत ही लजीज था कि नहीं? अगले हफ्ते हम आपके लिए एक बिल्कुल ही नया चिकन डिश लाएंगे। तब तक मुर्गों का शिकार करो और जिंदगी के मजे लो।
ये सब तुम्हारे कारण हुआ है, तुम्हारी गलती है बेवकूफ रेडियो।
हाँ।
रेडियो या मुझ पर गुस्सा उतारने से क्या होगा टिल्लू?